नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप। और आज हम मैथमेटिक्स की प्रैक्टिस क्लास नंबर 4 ले रहे हैं। क्वेश्चन जो है आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। जो पहला क्वेश्चन है वो है हमें परसेंटेज से, ठीक है, परसेंटेज टॉपिक से क्वेश्चन है कि वोटिंग इलेक्शंस में 3 व्यक्ति खड़े हुए थे, एक को 200 वोट्स मिली, दूसरे को 250, तीसरे को 400। ठीक है, तो जो कैंडिडेट जीत गया, जो उम्मीदवार जीत गया, उसको कितनी वोट्स प्राप्त हुई। सॉल्यूशन हम यहाँ पर करेंगे। तो मान लेते हैं कि एक व्यक्ति है M1, इसको वोट मिली 200, ये आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, हाँ ठीक है। जो M2 है उसको वोट मिली 250, जो M3 है उसको वोट मिली 400। तो टोटल वोट्स टोटल कितनी डली, तीनों को जोड़ देंगे, 400, 200, 600, 700, 800, 850 टोटल वोट्स हमारी हो गई। ठीक है, अभी कैंडिडेट जीता कौन है, सबसे ज़्यादा वोट मिली है इस व्यक्ति को, तो यही जीता होगा, है ना। तो परसेंटेज निकालने के लिए हमें अभी इस व्यक्ति की परसेंटेज निकालनी है जो जीता है, तो इसको रखेंगे ऊपर, टोटल को रखेंगे नीचे, 850 गुना करेंगे 100 से। ठीक है, जिस वैल्यू का आपने परसेंटेज निकालना है उसको हमेशा ऊपर रखा जाता है, टोटल वैल्यू को नीचे रखा जाता है और 100 से गुणा कर दी जाती है। अभी एक ज़ीरो यहाँ से कट गई, उसके बाद 5 से काटोगे तो 8 यहाँ पर और 17 यहाँ पर। ठीक है, 800/17, इसको सॉल्व करते हैं। 17 चौक 68, 12, 17 सत्ते 119, 1, तो इसका आंसर आएगा 47 1/17। ठीक है, देखते हैं आंसर इसका 47, हाँ 47 का एक ही आंसर है, वो है ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, अभी हम दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा कि किसी व्यक्ति ने 600 रुपये इन्वेस्ट किए सिंपल इंटरेस्ट पर। ठीक है, और उसको जो ब्याज लगता है वो 6% लगता है एक साल का। तो 6 सालों में उसको कितना ब्याज लगेगा? इसको सॉल्व करने के दो मेथड हैं, दोनों मेथड को हम समझेंगे। पहले फर्स्ट मेथड देखते हैं। पहले इसके लिए हमें सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला पता होना चाहिए। वो होता है principal into rate of interest into time divided by 100। ठीक है, अभी यहाँ पर प्रिंसिपल कितना दिया हुआ है हमें, वो है 600 रुपये। 600 रुपये इन्वेस्ट करने थे। रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना दिया है, 6%। समय कितना दिया है, 6 साल। तो इसको बस फॉर्मूले में पुट कर दो, 600 principal, rate of interest 6% 6 साल के लिए, डिवाइडेड बाय 100, दो जीरो जहाँ से कट जाएगी। 6 को 6 से गुना करोगे 36, 36 को 6 से गुना करोगे 216। ठीक है, तो 216। ओके, एक तो आप इस मेथड से निकाल सकते हैं। दूसरा जो मेथड है कि आपको पता है कि एक साल में 6% ब्याज लगता है। ठीक है, एक साल में कितना लगता है, 6%। तो 6 साल में कितना लगेगा, 36%। किसका 36%? प्रिंसिपल का। ठीक है, तो हमें क्या निकालना है, 36% ऑफ 600। 36% को हटाने के लिए हम 100 से डिवाइड करते हैं, ऑफ का गुना लगाते हैं, 600 से गुना करते हैं। तो 36 को 6 से गुना करोगे तो भी हमारा जवाब 216 ही आएगा। ठीक है, तो इसका जो आंसर है वो है 216। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन देखते हैं हम। The weight of player in a kabaddi team was this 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 this, calculate the average weight. एक कबड्डी की टीम है, उसमें कुछ खिलाड़ी होंगे, उन खिलाड़ियों का वेट बताया है, जैसे पहले का 65, दूसरे का 66, तीसरे का 67, फिर 68, 69, 70, 71, है ना। हमें इनका जो एवरेज वेट है वो निकालना है। एवरेज का फॉर्मूला क्या होता है, कि पहले तो हम जो भी हमारे पास नंबर्स हैं, ठीक है, उनका हम क्या करेंगे, उनका हम सम निकालेंगे, जोड़ निकालेंगे। तो 65 प्लस 66 प्लस 67 प्लस 68 प्लस 69 प्लस 70 प्लस 71, ठीक है। और उसको डिवाइड करेंगे जितने ऊपर नंबर है, 1 2 3 4 5 6 7, तो 7 से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। अब इसका जोड़ करना पड़ेगा, तो जोड़ करते हैं, ऐसे करते हैं, 1 6 6 2 6 12 3 6 18 4 6 24 5 6 30 6 6 36 7 6 42, 420 प्लस 5 6 11 11 7 18 18 8 24 24 9 33 33 43 43 और 11 44, ठीक है, 4464। तो 464/7 जो है इसका जोड़ आएगा। अब इसको डिवाइड करके देखते हैं, 7 6 42 4 4 7 7 49 7 8 56, जिसका आंसर आना चाहिए 7 7 49 62 के करीब कोई आंसर आ रहा है, देखते हैं। 68 आंसर आ रहा है, तो मुझे लगता है हाँ सम में ही कहीं पर प्रॉब्लम हुई है। फिर से देखते हैं एक, ठीक है, 26 आएगा जहाँ पर, तो इसका मतलब है जहाँ पर 46 आएगा, सॉरी सम में ही प्रॉब्लम है, 46 जहाँ पर आएगा 6, ठीक है। तो अरे इधर ही निकाल लेते हैं, वेट कीजिए, 1 मिनट का समय दीजिए। तो जो इसका जोड़ आ रहा है वो आ रहा है, अरे कहाँ पर गया पेन मेरा, हाँ इसका जोड़ जहाँ पर जोड़ से ही मुझको प्रॉब्लम हुई है, तो इसका सम आएगा 476/7, ठीक है, ये वाला आएगा। और 476 को 7 से डिवाइड करोगे 7 6 42, तो आएगा इसका 6, और 42 से निकलेंगे 7 1 2 3 4 5 5 6 7 8 56, 68 इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। 476 डिवाइडेड बाय 7, हाँ 68 इसका आंसर है।
कई बार जब हमारा दिमाग अटक जाता है ना, छोटी छोटी चीज़ों में ही अटक जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 कि पूनम मैडम ने एक लैपटॉप को खरीदा 60,000 में, ठीक है। तो कॉस्ट प्राइस कितनी है? 60,000 रुपये, ठीक है। और उसको बेच दिया 45,000 में। सेलिंग प्राइस कितना है? 45,000 रुपये। तो उनको लॉस कितना हुआ, ये क्वेश्चन है, ठीक है। तो पैसों में बात करें तो उनको जो लॉस हुआ है वो हुआ है 15,000 का, है ना। 60,000 का खरीदा, 45 का बेच दिया, तो 15,000 का लॉस हो गया। लेकिन अगर परसेंटेज में निकालना हो लॉस को तो ऊपर रखेंगे लॉस, नीचे रखेंगे कॉस्ट प्राइस इंटू 100। लॉस कितना हुआ है 15,000, कॉस्ट प्राइस था 60,000 इंटू 100, ठीक है। 3 0 3 0 से कट गई, 1 0 इधर कट गई। 15 को 10 से गुना करोगे 150, 150 को डिवाइड करोगे 6 से, 6 दूनी 12, 3 0 6 पंजा 30, 25। तो उनको 25% का लॉस हुआ, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। क्या क्वेश्चन नंबर 5 कि कोई पर्सन एक ब्रिज को, जिस ब्रिज की लंबाई 700 मीटर है, उसको क्रॉस करता है 7 मिनट में, ठीक है। मतलब कि डिस्टेंस कितनी है 700 मीटर, कितने समय में उसको क्रॉस करता है 7 मिनट में। तो स्पीड कितनी होगी, स्पीड किस में निकालनी है, मीटर पर मिनट में स्पीड कितनी होगी। तो स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। डिस्टेंस है 700 मीटर, टाइम है 7 मिनट, ठीक है। 7 से 700 कटेगा तो 100 आ जाएगा, क्या आ जाएगा 100 मीटर प्रति मिनट, ठीक है। तो यही हमारा आंसर है, मीटर प्रति मिनट भी आ गया, 100 भी आ गया।
ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, पांचवा, अभी छठा करते हैं। छठा है टाइम एंड वर्क से ये क्वेश्चन है, ठीक है, कि जो ए व्यक्ति है वो किसी काम को 5 दिन में करता है और बी व्यक्ति उसी काम को 6 दिन में करता है। अगर वो दोनों मिलकर उस काम को ख़त्म करेंगे तो कितने दिनों में ख़त्म करेंगे? इसके भी दो मेथड हैं। पहले मैं आपको दोनों मेथड समझा देता हूँ। जो फर्स्ट मेथड है वो कुछ इस तरह से है कि जो ए काम करता है वो 5 दिन में करता है, जो बी काम करता है वो 6 दिन में काम करता है। तो अगर दोनों को जोड़ दिया जाए, दोनों साथ मिलकर काम करने लगे, तो 1/5 प्लस 1/6, 6 5 30, 6 प्लस 5 तो क्या आ जाएगा 11/30। मतलब कि 30 को आप 11 से डिवाइड कर दोगे तो आ जाएगा 2 दूनी 22, 8.0, 2.7 दिन में वो दोनों साथ मिलकर उस काम को ख़त्म कर देंगे। ठीक है, ये तो इसका पहला मेथड था। क्वेश्चन देख लेते, हाँ आंसर तो सही आया है। दूसरा मेथड है वो है एफिशिएंसी वाला, जिसमें क्या होता है कि ए इस काम को 5 दिन में करता है, बी इस काम को 6 दिन में करता है। टोटल वर्क होगा दोनों का एलसीएम, दोनों का एलसीएम है 30। एफिशिएंसी की बात करें, अगर ए 5 दिन में काम करता है, टोटल 30 यूनिट काम करना है, तो इसकी एफिशिएंसी 6 है, इसकी एफिशिएंसी 5 है। ठीक है, ए की एफिशिएंसी 6 है, बी की एफिशिएंसी 5 है, दोनों को जोड़ दो तो एफिशिएंसी दोनों की कितनी हो गई 11। टोटल वर्क कितना है 30, तो 30 को 11 से डिवाइड करोगे वही आंसर आएगा 2.7 दिन। ठीक है, ये था हमारा छठा क्वेश्चन। नेक्स्ट है वर्क एंड टाइम से क्वेश्चन है, यहाँ पर ही देख लेते हैं कि 15 वर्कर एक दीवार को बनाने के लिए, मतलब कि 15 कारीगर एक दीवार को बनाने के लिए 20 दिन का समय लेते हैं। तो अगर उसी दीवार को 12 दिन में बनाना हो तो कितने वर्कर या कारीगर चाहिए? इसका तो एक सिंपल सा फॉर्मूला होता है, that is M1 D1 is equal to M2 D2, कि अगर 15 वर्कर लगातार 20 दिन काम करते हैं तो एक दीवार बनती है, है ना। तो this is a total work.
अभी इतना ही काम 12 दिन में निपटाना है तो कितने पर्सन चाहिए? तो दोनों को हम इक्वल रख देंगे, 15 गुना 20 is equal to 12 गुना जो भी हमने निकालना है, नंबर ऑफ वर्कर W मान लेते हैं। अभी कैसे इसको काटते हैं, 3 से काट देते हैं, 5 4 4 5, तो 25 वर्कर चाहिए अगर उस दीवार को हमने 12 दिन में बनाना है। ठीक है, क्या 25 सही है? हाँ, 25 सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है बॉडमास से, बी इधर लिखते हैं BODMAS, इसमें ब्रैकेट भी नहीं है, ऑफ भी नहीं है, तो सबसे पहले डिविजिबिलिटी सॉल्व करेंगे। 9 को 9 से डिवाइड करेंगे, आंसर आ जाएगा 1, तो इसको इस दोनों को हटाकर आंसर आ गया 1। उसके बाद सॉल्व करेंगे मल्टीप्लिकेशन, 5 को 2 से गुना करेंगे, आंसर आएगा 10, इसको दोनों को हटा के आंसर आ गया 10, तो क्या आ गया 8 प्लस 1 प्लस 10 माइनस 7। ठीक है, अब सॉल्व करेंगे एडिशन, ये एडिशन है, 8 और 1 9, 10 और 9 19, 19 माइनस 7, 19 से 7 निकाल दो 12। ठीक है, तो कितना आंसर आया हमारा 12। ये रहा क्वेश्चन नंबर 8। अभी हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9। ओके, कि किसी गांव की पॉपुलेशन जनसंख्या 1 लाख से बढ़कर 1.5 लाख हो गई एक डिकेड में। एक क्या बोलते हैं हिंदी को डिकेड में पता, मतलब कि 10 सालों में जो जनसंख्या है 1 लाख से 1.5 लाख हो गई। तो एवरेज हर साल कितनी जनसंख्या बढ़ी होगी ये पूछा जा रहा है। तो पहले जनसंख्या थी 1 लाख, इकाई दहाई सैकड़ा हजार 10,000 लाख, बाद में हो गई 1.5 लाख। ठीक है, कितनी बढ़ी, ग्रोथ कितनी आई, तो वो आई है 50,000 की। 50,000 की बढ़ी कितने सालों में? 10 सालों में। 10 सालों में 50,000 की बढ़ी। तो एक साल में कितनी बढ़ी? एक साल में बढ़ी 5,000। अगर 10 साल में 50,000 बढ़ी है तो एक साल में 5,000 है ना। तो इसका परसेंटेज पूछा है, हाँ कितने परसेंटेज बढ़ी है, तो 5,000 जिसका परसेंटेज निकालना है वो ऊपर, ठीक है। उसके बाद जो पहले थी 1 लाख वो नीचे गुना 100, ठीक है।
अभी जो 3 0 ये वाली है इधर कट जाएगी, 2 0 इधर कट जाएगी, तो 5% की बढ़ोतरी हुई है हर वर्ष, 5% की। ठीक है, अभी हम करेंगे लास्ट क्वेश्चन जो कि एवरेज से है। इसमें यह है कि किसी क्लास में 25 स्टूडेंट्स हैं, तो टोटल स्टूडेंट्स हैं 25, जिसमें से 10 लड़के हैं तो 15 लड़कियां हैं। ठीक है, लड़कों का जो एवरेज वेट है वो है, वेट की बात करें तो एवरेज लड़कों का है 55 kg और लड़कियों का है 50 kg। ठीक है, तो एवरेज वेट निकालना है हमें सभी क्लास का, पूरी क्लास का। एवरेज निकालने के लिए हमें ऊपर टोटल वेट चाहिए पूरी क्लास का, नीचे चाहिए नंबर ऑफ स्टूडेंट्स पूरी क्लास में। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स तो 25 है, यहाँ पर हम लिख सकते हैं। हमें दोनों बच्चों का मतलब कि बॉयज़ का और गर्ल्स का टोटल वेट चाहिए। तो 10 लड़के हैं, हर एक लड़के का 55 किलोग्राम वजन है, तो 550 किलोग्राम हो गया लड़कों का वजन। 15 लड़कियां हैं और एक लड़की का वजन 50 kg है, तो 750 किलोग्राम हो गया लड़कियों का वजन। दोनों को जोड़ दो तो आ जाएगा 1300 किलोग्राम, है ना। तो बस 1300 किलोग्राम को हम 25 से डिवाइड कर देंगे, 1 2 3 4, तो आ जाएगा 68 kg। कितना आ जाएगा? 68 kg। देख लेते हैं, 52 kg आया है, कहाँ पर गलती हुई है? 1325, फिर से देखते हैं। टोटल 1300, 10 20 4, 100 को 4 से करेंगे, पहला में 25, 5 से गुना करेंगे तो 125, 5 0 2, हाँ 52 ही आएगा। ठीक है, 52 kg। ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी जो क्लास है वो ख़त्म होती है। अगर आप इस प्रैक्टिस बैच के PDF लेना चाहते हैं तो इस प्रैक्टिस बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एप्लीकेशन है हमारी, उसको आप इंस्टॉल कर लेना। अगर आप MTS और पोस्टमैन की प्रिपरेशन शुरू से करना चाहते हैं तो प्रैक्टिस बैच को ना ज्वाइन करके जो फुल फ्लेज बैच ही आप ज्वाइन करना, इसमें आपको सब कुछ मिल जाएगा।
पहली 6 डेमो क्लासेस फ्री मिलेगी आपको, तो ऐप को इंस्टॉल करके पहली 6 डेमो क्लासेस आप देख सकते हैं। अगर उसके अलावा भी आपका कोई डाउट है जो आप हमसे पूछना चाहते हैं तो ऐप में एक चैट का ऑप्शन आता है, वहाँ से आप पूछ सकते हैं। ठीक है, अभी के लिए मैं इजाज़त चाहता हूँ। अभी के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।